नमस्कार किसान दोस्तों, आज हम आपको सोयाबीन के खेत में लेकर आए हैं, लेकिन हम आज सोयाबीन की नहीं चने की बात करेंगे, जिसमें हम फुले विक्रांत के बारे में आज आपको बताएंगे। फुले विक्रांत ये नई वैरायटी है और जो राहुरी से रिलीज हुई है 2017 में, और इसकी मार्केट में काफ़ी अच्छी डिमांड है। और जब भी आप इसका बीज देखेंगे, आप देखेंगे कि काफ़ी कॉम्पैक्ट सीड है, बोल्ड सीड है, चमकीला है और काफ़ी अच्छा रंग हमको देखने को मिलता है, जिससे मार्केट में हमेशा इसकी डिमांड बनी रहती है। दूसरी बात, जब आप इसे लगाएंगे तो जो आपके किसानों के लिए जो सबसे ज़्यादा दिक्कतें आती हैं चने में, जो उकटा रोग आता है और गेरू रोग आता है, वो दोनों रोग इसमें नहीं देखने को मिलते। खासकर उकटा के बारे में आपको बताएं, जो मर रोग आता है, जो फ्लावरिंग स्टेज में जब फूल फूल अवस्था में होती है, तब पूरा आपका खेत उजड़ा हुआ सा हो जाता है, वो रोग इसमें बिल्कुल देखने को नहीं मिलता। इसलिए फुले विक्रांत जो वैरायटी है वो अपना एक दबदबा बना चुकी है। और दूसरी बात, हम इसके उत्पादन की बात करें तो इसका उत्पादन अगर आप बिल्कुल भी पानी नहीं दे रहे, सिर्फ आपने बुआई अच्छे से कर दी और सब कुछ ठीक ठाक है, तो अभी आठ से दस क्विंटल कहीं नहीं जाने वाला। और जबकि एक एक पानी में भी ये वैरायटी चौदह चौदह क्विंटल तक हमको जाते हुए दिखाई दी है एकड़ में। एक एकड़ में इतना प्रोडक्शन हमको देखने को मिला है, तो इसलिए ये वैरायटी इतनी खास है। और साथ में जब भी आप इसे मार्केट में लेके जाएंगे, यार्ड में, इसको बहुत अच्छा दाम आपको देखने को मिलेगा, क्योंकि इसका कलर बहुत अच्छा आता है। और हम आपको फ़ोटो भी अवेलेबल करवा देंगे कि ये वैरायटी क्यों इतनी स्पेशल है। आप जब भी इसे हाथ में लेकर देखेंगे आपको अलग ही देखने को मिलेगा। एक बार फिर से बता देते हैं कि ये विक्रम से अलग है, फुले विक्रम अलग वैरायटी है, फुले विक्रांत अलग है। विक्रम जब आप देखने जाएंगे तो उसके बीज में आपको थोड़ा चोंच झुकी हुई मिलेगी, जो तोते की जो चोंच रहती है ना, उस तरीके की। लेकिन जो विक्रांत जब आप बीज देखने जाएंगे तो उसकी चोंच बिल्कुल सीधी दिखेगी, कलर साफ दिखेगा और कॉम्पैक्ट बोल्ड सीड देखने को मिलेगा, चमकीला। तो इसलिए अगर आप चने की फसल लेना चाहते हैं तो मेरे हिसाब से आप विक्रांत पर जा सकते हैं। और दूसरी इसकी बात आप जब और वैरायटीज से देखेंगे तो इसमें जब कल्ले फूटते हैं ना, तो वो चौदह बारह से लेके चौदह कल्ले आपको फूटते हुए नज़र आते हैं। और ये चने की वैरायटी ये फैलती, अच्छी खासी फैलती हुई दिखाई देती है। इसमें घेटी जो आती हैं, हम जिसे पॉड कहते हैं, वो दो दो दाने हमको देखने को मिलते हैं और काफ़ी अच्छा इसमें फैलाव देखने को मिलता है। जो भी एक बार विक्रांत जिसने लगा रखी है या जो लगाने वाले हैं, आप अगर एक बार लगाओगे तो मुझे नहीं लगता आप किसी और वैरायटी से इसे रिप्लेस करना चाहोगे, क्योंकि देखने में भी अच्छी है, इसका मार्केट भी अच्छा आता है और उत्पादन भी बहुत अच्छा देती है। इसलिए ये वैरायटी किसानों को आजकल काफ़ी पसंद आ रही है। तो आप भी लगा सकते हैं। तब तक के लिए धन्यवाद।